One, two, three, come on!
Welcome to EduKativ.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ. और आज हम पढ़ेंगे 7th क्लास के साइंस का चैप्टर 10, respiration in organisms, यानी कि जीवों में श्वसन। बच्चों, इस चैप्टर में हम श्वसन क्या होता है, हम श्वसन क्यों करते हैं, यानी कि रेस्पिरेशन क्या होता है, रेस्पिरेशन किस प्रकार से होता है, इन सभी क्वेश्चन के आंसर जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के चैप्टर शुरू कर लेते हैं। इससे पहले हम साइंस के 9 चैप्टर्स कवर कर चुके हैं और अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप उन सभी चैप्टर्स को भी ध्यान से पढ़ लीजिए। अब देखते हैं चैप्टर में क्या दिया हुआ है। One day Boojho was eagerly waiting to meet his grandparents who were coming to the town after year. तो यहाँ जो बूझो है वो बहुत ही उत्सुकता से इंतजार कर रहा है किसका, अपने ग्रैंड पेरेंट्स का, अपने दादा दादी का, जो कि लगभग एक साल के बाद उनके यहाँ पर आ रहे हैं। He was in a real hurry as he wanted to receive them at the bus stop. और उसको बहुत जल्दी है क्योंकि वह चाहता है कि वो जल्दी से बस स्टॉप पे जाए और अपने दादा दादी को रिसीव कर ले। He ran fast and reached the bus stop in a few minute. वह दौड़ा दौड़ा गया और कुछ ही मिनटों में बस स्टॉप पे पहुंच गया। He was breathing rapidly. वो जोर जोर से सांस ले रहा था, जल्दी जल्दी सांस ले रहा था। आप भी कई बार जब दौड़ कर जाते हैं कहीं तो आपको सांस बहुत तेज़ तेज़ आने लगती है ना, तो इसी तरह वो भी काफ़ी तेज़ी से सांस ले रहा था। His grandmother asked him why he was breathing so fast. तभी उनकी दादी माँ ने पूछा कि तुम इतनी तेज़ी से सांस क्यों ले रहे हो? Boojho told her that he came running all the way. और बूझो ने बताया कि वह पूरे रास्ते दौड़ता हुआ आया है। जब आप कई बार दौड़ते हो तो क्या करते हो, तेज़ी से सांस लेने लगते हो, हाँफने लगते हो। इसी तरह बूझो भी तेज़ी से सांस ले रहा था। But the question got stuck in his mind. लेकिन जो ये क्वेश्चन था उसके दिमाग में बार बार घूम रहा था। He wondered why running makes a person breathe faster. और वह इस बात पर हैरान था कि क्यों जब रनिंग करते हैं तो कोई व्यक्ति तेज़ तेज़ सांस लेने लग जाता है। The answer to Boojho's question lies in understanding why we breathe. और इसके साथ एक और क्वेश्चन भी था जो उसके दिमाग में था और उसका आंसर उसको चाहिए था, वो ये था कि हम सांस लेते क्यों हैं। Breathing is a part of respiration. जो सांस लेना है वो रेस्पिरेशन का है, श्वसन का एक पार्ट है। Let us learn about respiration. तो चलिए रेस्पिरेशन के बारे में जान लेते हैं कि रेस्पिरेशन होता क्या है।
Why do we respire? हम श्वसन क्यों करते हैं? In chapter two you learn that all organisms are made of small microscopic units called cells. तो हमने चैप्टर टू में पढ़ा था कि सभी जीव छोटी छोटी यूनिट से, इकाइयों से मिलकर बने होते हैं, जिन्हें कि सेल कहा जाता है, सेल्स कहा जाता है, यानी कि कोशिका कहा जाता है। A cell is the smallest structure and functional unit of an organism. और जो एक कोशिका होती है वो सबसे छोटी इकाई होती है किसी जीव की। Each cell of an organism performs certain functions such as nutrition, transport, excretion and reproduction. और हर एक जो सेल होती है किसी जीव में, ये अलग अलग फंक्शन परफॉर्म करती है, जैसे कि न्यूट्रिशन, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन और reproduction. To perform these function the cell needs energy. और इन सभी काम को करने के लिए जो कोशिका होती है उनको एनर्जी की यानी कि ऊर्जा की आवश्यकता होती है। Even when we are eating, sleeping और रीडिंग we require energy. और यहाँ तक कि जब हम खाते हैं, सोते हैं, पढ़ते हैं, तब भी हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। But where does this energy come from? लेकिन ये ऊर्जा आती कहाँ से है? जो हमें सारे कामों के लिए जो एनर्जी चाहिए होती है वो कहाँ से आती है? Can you say why your parents insist that you should eat regularly? तो क्या अब आप बता सकते हैं कि जो आपके पेरेंट्स आपको बार बार में जब बोलते हैं कि आप टाइम पे खाना खाओ, रेगुलर टाइम पे खाना खाओ, तो हो सकता है उसका भी इसी से कोई लिंक हो। The food has store energy which is release during respiration. तो जो फूड है उसमें एनर्जी स्टोर होती है जो कि कब रिलीज होती है? Respiration के दौरान। Therefore all living organisms respire to get energy from food. तो इसलिए सभी जो जीव हैं वो श्वसन करते हैं जो फूड की जो एनर्जी होती है उसको प्राप्त करने के लिए। During breathing we breathe in air. जब श्वसन क्रिया होती है, सांस लेने की जब प्रक्रिया होती है, तो हम हवा में सांस लेते हैं। You know that air contains oxygen. और आप सभी जानते हैं कि जो एयर होती है, वायु होती है, उसके अंदर ऑक्सीजन होती है। We breathe out air which is rich in carbon dioxide. और जब हम सांस लेते हैं तो सांस छोड़ते वक्त कौन सी गैस बाहर निकालते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, जिसमें क्या होती है? कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता होती है।
The air we breathe is in transported to all part of the body and ultimately to each cell. और जो हम ब्रीदिंग के थ्रू जो ऑक्सीजन लेते हैं वो हमारे सभी बॉडी पार्ट में पहुंचती है और लास्ट में वो हमारे सभी कोशिकाओं तक पहुंचती है। In the cells organelles oxygen in the air help in the breakdown of food. और जब वो कोशिकाओं में पहुंचती है ऑक्सीजन तो वो किसमें हेल्प करती है? जो फूड होता है उसको ब्रेक डाउन करने में। The process of breakdown of food in the cell with the release of energy is called cellular respiration. और जो ये प्रक्रिया है फूड को ब्रेक डाउन करने की सेल के अंदर, कोशिका के अंदर, जिसके बाद की एनर्जी रिलीज होती है, ये पूरी प्रक्रिया कहलाती है सेलुलर Respiration यानी कि जैविक श्वसन। Cellular respiration takes place in the cells of all organism. और जो ये जैविक Respiration है ये सभी कोशिकाओं में होता है, सभी जीवों की कोशिकाओं में होता है। In the cell the food is broken down into carbon dioxide and water using oxygen. जो कोशिकाएं होती हैं उनके अंदर जो फूड होता है वो ब्रेक डाउन होता है कार्बन डाइऑक्साइड में और वाटर में। किसका यूज़ करके? ऑक्सीजन का यूज़ करके। When breakdown of glucose occurs with the use of oxygen, it is called aerobic respiration. और जब ये ग्लूकोज का जो ब्रेकडाउन होता है वो ऑक्सीजन को यूज़ करके किया जाता है तो ये होता है एरोबिक Respiration यानी कि वायवीय श्वसन। Food can also be break down without using oxygen. और जो ये हमारा भोजन होता है ये ऑक्सीजन के बिना भी ब्रेक डाउन होता है और इसको हम क्या कहते हैं? This is called anaerobic respiration यानी कि अवायवीय श्वसन जो कि बिना वायु की उपस्थिति में होता है। Breakdown of food release energy. और जो ये फूड का ब्रेकडाउन होता है, छोटे छोटे टुकड़ों में जो फूड टूटता है तो उसके बाद क्या होती है? एनर्जी रिलीज होती है। तो इसी को नीचे यहाँ दिखाया हुआ है आपके कि ग्लूकोज किसके प्रेजेंस में? ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ब्रेकडाउन हुआ और क्या रिलीज हुआ? कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और energy. You should know that there are some organisms such as yeast that can survive in the absence of air. तो आपको ये पता होना चाहिए कुछ ऐसे जीव भी होते हैं जैसे कि यीस्ट जो कि एयर के एब्सेंस में ही, वायु की अनुपस्थिति में भी सर्वाइव करते हैं। They are called anaerobes. तो उन्हें क्या कहा जाता है बच्चों? एनारोब्स कहा जाता है यानी कि अवायवीय जीव, क्योंकि उन्हें वायु की जरूरत नहीं पड़ती है।
They get energy through anaerobic respiration. तो वो इस अवायवीय Respiration के थ्रू, श्वसन के थ्रू ही एनर्जी प्राप्त कर लेते हैं। In the absence of oxygen glucose break down into alcohol and carbon dioxide. और जब बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति के ग्लूकोज ब्रेक डाउन होता है तो उससे क्या बनता है? अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड, और साथ में एनर्जी रिलीज होती है, जो कि हमें नीचे समीकरण के रूप में भी दिखाया हुआ है। Our muscle cell can also respire anaerobically, but only for a short time when there is a temporary deficiency of oxygen. और जो हमारी मसल सेल्स होती हैं वो भी एनारोबिकली यानी कि अवायवीय श्वसन करती हैं, लेकिन बहुत ही कम टाइम के लिए, जब हमारे शरीर में ऑक्सीजन की कुछ टाइम के लिए कमी हो जाती है उस time. During heavy exercise, fast running, cycling, walking for many hours और heavy weight lifting, the demand for energy is high. तो बच्चों, जब हम बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं या तेज़ तेज़ दौड़ते हैं, रनिंग करते हैं या साइकिलिंग करते हैं या वॉकिंग करते हैं या वेट लिफ्टिंग करते हैं, तो उसमें क्या होता है, ज़्यादा एनर्जी रिलीज होती है, ज़्यादा एनर्जी हमें चाहिए होती है। But the supply of oxygen to produce the energy is limited. लेकिन जो एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए ऑक्सीजन की सप्लाई होती है वो बहुत ही लिमिटेड होती है। Then anaerobic respiration take place in the muscle cell to fulfil the demand of energy. और इसीलिए जो अवायवीय श्वसन होता है वो होता है हमारी मसल सेल्स के अंदर, जो हमारी जो ज़्यादा डिमांड होती है एनर्जी की उसको पूरा करने के लिए। ये देखिए यहाँ पे ये दौड़ता हुआ आपको एक्सरसाइज करता हुआ यहाँ पे पर्सन दिखाई दे रहा है। तो इस स्थिति में हमें ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। Have you ever wondered why you get muscle cramp after heavy exercise? तो क्या आपको इस बात की हैरानी नहीं होती कि कई बार ज़्यादा एक्सरसाइज या हैवी एक्सरसाइज करने के बाद आपके मसल में क्रैम्प आने लगते हैं? The cramps occur when muscle cell respire anaerobically. और ये जो क्रैम्प्स आते हैं किस कारण से आते हैं? क्योंकि जो हमारी मसल सेल होती हैं वो अवायवीय श्वसन करती हैं। The partial breakdown of glucose produce lactic acid. The accumulation of lactic acid cause muscle cramp. जब ये एनारोबिक Respiration होता है तो इसमें लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है, जिसके कारण कि हमारी मसल्स में क्रैम्प्स आते हैं। Get relief from cramps after a hot water bath और ए मसाज। और जब हम हॉट वाटर बाथ लेते हैं यानी गर्म पानी से स्नान करते हैं या मसाज करते हैं तो हमें इन क्रैम्प्स से रिलीफ मिलता है। Can you guess why it is so? क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है?
हॉट वाटर बाथ और massage improve circulation of blood. जो गर्म पानी का स्नान हम करते हैं या मसाज करते हैं, उससे क्या होता है बच्चों, हमारे जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव होता है। As a result the supply of oxygen to the muscle cell increase. और उसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि हमारे जो मसल सेल्स हैं उनके अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ जाती है। The increase in the supply of oxygen result in the complete breakdown of lactic acid into carbon dioxide and water. और जब ये ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ती है तो इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, जो लैक्टिक एसिड है वो कंप्लीट रूप से टूटकर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ब्रीदिंग। ब्रीदिंग यानी कि श्वास लेना या श्वसन। और इसके लिए हमें दी हुई यहाँ पर एक एक्टिविटी देखते हैं इसमें क्या किया हुआ है। सबसे पहले तो ऊपर आपको सावधानी लिखी हुई है, do this activity under the supervision of your teacher. तो आपको जो ये एक्टिविटी है अपने टीचर की सुपरविजन में, देख रेख में करनी है। Close your nostrils and mouth tightly and look at a watch. तो अपने आप को जो नाक है उसको और अपने मुंह को टाइटली बंद करना है और अपने जो वॉच है उसके ऊपर ध्यान देना है। What did you feel after some time. जब आप अपने नाक को बंद करते हैं और मुंह को तो क्या फील करते हैं? जब हम नाक और मुंह को बंद कर लेंगे तो सांस नहीं आ पाएगी हमें। How long were you able to keep both of them close. तो कितने टाइम तक आप दोनों को क्लोज रख सकते हैं, बंद रख सकते हैं। Note down the time for which you could hold your breath. तो आप उस टाइम को नोट करेंगे जितने टाइम तक हम सांस को रोक सकते हैं। So now you know that you can not survive for long without breathing. तो अब आप जान गए होंगे कि हम ज़्यादा टाइम तक ब्रीदिंग के बिना, सांस लिए बिना जीवित नहीं रह सकते। Breathing means taking in air rich in oxygen and giving out air rich in carbon dioxide with the help of respiratory organs. तो ब्रीदिंग का मेन यहाँ पे क्या है बच्चों कि हम जब सांस लेंगे तो उसमें ऑक्सीजन जाएगी अंदर, और जब सांस छोड़ेंगे तो हमारे जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं उनके थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड को हम बाहर निकालेंगे। The taking in of air rich in oxygen into the body is called inhalation. और जब ऑक्सीजन को जो एयर में होती है उसको अपनी बॉडी के अंदर इनहेल करते हैं तो उसे कहा जाता है inhalation. And giving out of air rich in carbon dioxide is known as exhalation. और जब हम कार्बन डाइऑक्साइड वाली जो गैस वाली जो एयर होती है उसको श्वसन क्रिया द्वारा बाहर निकालते हैं तो वो कहलाती है exhalation. It is a continuous process which goes on all the times and throughout the life organ organisms. और जो ये प्रोसेस है ब्रीदिंग का, ये पूरे जीवन भर जीवों में चलता रहता है। The number of times a person breathes in a minute is term as the breathing rate. और जितने बार एक व्यक्ति एक मिनट में ये सांस लेने की प्रक्रिया होती है, उसको दोहराता है, वो कहलाती है उसकी ब्रीदिंग रेट यानी कि श्वसन दर। During breathing inhalation and exhalation take place alternatively. तो जब ब्रीदिंग होती है, सांस लेते हैं, तो एक बार हम इनहेल करते हैं, सांस को अंदर लेते हैं और एक बार सांस को बाहर छोड़ते हैं। A breath means one inhalation plus one exhalation. और एक कंप्लीट ब्रीथ का मतलब, श्वसन का मतलब यही है कि एक बार हम सांस को अंदर लें और एक बार बाहर छोड़ें। Would you like to find out your breathing rate? तो क्या आप अपने श्वसन की दर को पता लगाना चाहेंगे कि किस दर से आप श्वसन लेते हैं? Do you want to know whether it is a constant or it change according to the requirement of oxygen by the body? और क्या ये आपको पता है कि या आप पता लगाना चाहेंगे कि ये सेम रहती है या हमारी जो बॉडी है उसके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये चेंज होती रहती है। Let us find out by doing the following activity. तो चलिए एक एक्टिविटी की हेल्प से ये भी पता लगा लेते हैं। Generally we are not aware that we are breathing. तो हमें अक्सर ये पता ही नहीं होता है कि हम सांस ले रहे हैं, ये चीज़ प्रक्रिया अपने आप चलती रहती है तो हम इसको ध्यान नहीं दे पाते। However if you try you can count your rate of breathing. और अगर आप ट्राई करेंगे तो आप काउंट भी कर सकते हैं कि आपकी श्वसन की दर कितनी है। Breathe in and out normally. तो जैसे आप सांस लेते हैं ना, ऐसे ही आप सांस लीजिए। Find out how many times you breathe in and breathe out in a minute. और ये फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए कि एक मिनट में आप कितनी बार सांस लेते हैं और कितनी बार छोड़ते हैं। Did you inhale the same number of times as you exhaled? तो क्या आप जितनी बार सांस लेते हैं उतनी बार ही छोड़ते भी हैं? Now count your breathing rate after brisk walk and after running. तो अब आप क्या करेंगे कि एक लंबी सैर के बाद या रनिंग के बाद अपनी जो ब्रीदिंग रेट है उसको काउंट कीजिए। Record your breathing rate as soon as you finish and also after complete rest. तो जब आप एक्टिविटी करके चुकेंगे, जब रनिंग करने के बाद तुरंत ही रिकॉर्ड करेंगे कि आपकी ब्रीदिंग रेट कितनी है, और जब आप कंप्लीट रेस्ट करेंगे उसके बाद भी आप नोट करेंगे। Tabulate your findings and compare your breathing rate under different condition with those of your classmate. और इसी तरह से जो आपके फ्रेंड्स हैं उनकी ब्रीदिंग रेट को भी आपको कंपेयर करना है। From the above activity you must have realize that whenever a person need extra energy he breathes faster. तो इस एक्टिविटी को करने के बाद आपको ये रियलाइज़ होगा कि जब किसी पर्सन को एक्स्ट्रा एनर्जी की ज़रूरत होती है तो वो तेज़ तेज़ सांस लेता है।
As a result more oxygen is supplies to our cell और इसके परिणाम स्वरूप होता है क्या है कि हमारी कोशिकाओं में ज़्यादा ऑक्सीजन जाती है। It speed up the break down of food and more energy is release और ये जो हमारे फ़ूड को ब्रेक डाउन करने की स्पीड उसको बढ़ा देती है, जिससे कि ज़्यादा मात्रा में एनर्जी रिलीज़ होती है। Does this explain why do you feel hungry after a physical activity तो क्या इससे एक्सप्लेन होता है कि क्यों जब हम कोई फ़िज़िकल एक्टिविटी करते हैं तो उसके बाद हमें भूख लग जाती है? When you feel drowsy does your breathing rate slow down और जब कभी आपको हल्की हल्की नींद आने लगती है तो क्या आपकी ब्रीदिंग रेट कम हो जाती है स्लो हो जाती है? Does your body receive sufficient oxygen और जो आपकी बॉडी है, क्या वो सफिशिएंट मात्रा में बॉडी रिसीव कर पाती है? अब यहाँ है हमारी next activity activity ten point three. Figure 10.3 shows the various activities carried out by a person during a normal day. तो यहाँ पे कुछ एक्टिविटी दिखाई गई हैं जो कि नॉर्मल पर्सन अपने पूरे दिन में करता है। देखिए यहाँ पर क्या क्या एक्टिविटी दिखाई गई है, आपको पिक्चर में दिख ही रही होंगी। रनिंग है, वॉकिंग है और स्लीपिंग है, रीडिंग है, सभी तरह की एक्टिविटी यहाँ पे दिखाई गई हैं जो कि आप एक दिन में करते हैं। Can you say in which activity the rate of breathing will be the slowest and in which it will be the fastest? तो क्या आप इसमें बता सकते हैं कि कौन सी एक्टिविटी में जो हमारी ब्रीदिंग रेट है वो सबसे कम होगी और कौन सी एक्टिविटी में सबसे ज़्यादा? तो जिस एक्टिविटी में सबसे कम काम किया जा रहा है, रेस्ट के पोजीशन है, वहाँ सबसे कम होगी और जिसमें सबसे ज़्यादा एक्सरसाइज की जा रही है, वर्क किया जा रहा है, तो वहाँ सबसे ज़्यादा होगी। तो यहाँ इन सभी एक्टिविटीज़ को आपको देना है नंबर और बताना है कि कौन से में सबसे ज़्यादा होगी और कौन से में सबसे कम। तो मुझे आपको कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताना भी है इसका answer. Assign number to the pictures in the order of increasing rate of breathing according to your experience. और आपको इसको इंक्रीजिंग रेट में यहाँ पे रिकॉर्ड भी करना है, बताना भी है कि सबसे कम किसमें होगी, उसके बाद किसमें होगी और इसके बाद सबसे ज़्यादा किसमें होगी। तो इस तरह से इन एक्टिविटी को आपको एडजस्ट करना है। तो जल्दी से पता लगाइए कि कौन सी में सबसे कम ब्रीदिंग होगी रेट और कौन सी में सबसे ज़्यादा। और हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, how do we breathe, हम सांस कैसे लेते हैं, जो कि हम पढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो बच्चों आज की वीडियो में बस इतना ही। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, टॉपिक समझ में आ रहा है, चैप्टर समझ में आ रहा है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। और हाँ, हमारे नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए, सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आप तक ये वीडियो सबसे पहले पहुंच सकें। तो बच्चों अभी बस इतना ही कहूँगी, घर पे रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.
One, two, three, come on!
Come on, come on.